Hello friends, good morning, welcome back to my channel. मैं हूं आपके फ्रेंड जागृति और आज का ब्लॉग मेरा स्टार्ट होता है मॉर्निंग से और फ़िलहाल चलते चलते रास्ते से। तो फ़िलहाल मैं चलती हूँ अपने बच्चों को लेके स्कूल, जो रोज़ की तरह अपना डेली का मेरा रूटीन चलता रहता है, जो मैं आप लोग के साथ शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए आज फ़िलहाल मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ, जो स्टडी करने वाली हूँ, वो मैं शेयर करूँगी। तो फ़िलहाल मैं क्या करी हूँ और जिसका CTET नहीं इस बार भी क्वालिफाइड हुआ वो क्या कर सकता है या फिर कहाँ फिल कर सकता है। फ़िलहाल एक लोग का कमेंट आया था, बिना CTET का TGT PGT फॉर्म भर सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं हूँ यूपी से, तो मैं यूपी के बारे में बताऊँगी। यूपी में जो भी फार्म आते हैं TGT PGT का, उसके लिए CTET नहीं माँगता है, वो बिना CTET कराता है, ओनली बीएड होना चाहिए, तो वो फिल कर सकता है। फ़िलहाल इस बार जो आएगा या फिर आने वाला है ये तो पता नहीं, तो उसमें क्या क्वालिफिकेशन रहेगा ये भी आइडिया नहीं। मैं 2022 में भरी थी तो उसका मैं बता रही हूँ, या उससे पहले 21 में आया था उसका भी, तो उसमें CTET नहीं मांगा था। और आगे का तो पता नहीं क्या क्या चेंजेस होते रह रहे हैं और होंगे। और बाकी अभी जो डीएसएसबी का आया है उसमें CTET मांगा है TGT PGT का। और वो बिहार का जो फॉर्म भर रहे हैं, जो टीआरई थ्री आया है उसमें भी CTET उसमें एस टेट मांगा है, सॉरी CTET नहीं एस टेट मांगा है, तो उसका तो कोई मतलब ही नहीं होता है। तो फ़िलहाल यूपी में जो आता है उसमें नहीं माँगता है, तो जब भी फार्म आए आप लोग भर सकते हैं। और फ़िलहाल मैं वही भरी हूँ और उसी की तैयारी में लगी हुई हूँ। तो जिसका CTET नहीं हुआ है फ़िलहाल उदास ना हो, अगर टीजीटी का फार्म आता है तो भर सकते हैं। और एलटी ग्रेड आता है, जीआईसी का आता है, उसमें भी CTET नहीं माँगता है, आराम से भर सकते हैं। और बाकी इस टाइम आएगा तो इसका तो पता नहीं, लेकिन पहले आया था 2018 में एलटी ग्रेड का, उसमें CTET नहीं मांगा था, क्योंकि मैं फॉर्म भरी थी बट एग्ज़ाम नहीं दे पाई थी, जो प्रॉब्लम हमेशा मेरे साथ होता रहता है। तो ऐसे ही जो फॉर्म मैं फिल करी हूँ या जिसके बारे में मुझे जानकारी वो मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। और फिलहाल मैं बीएड करी हूँ, जो ये भी कमेंट आया था आप क्या करी हैं बीटीसी बीएड, तो फिलहाल मैं बीएड करी हूँ, जो मैं वाली TGT PGT के लिए ही टारगेट करती हूँ। और भी वैकेंसी नहीं आ रही है तो मैं अदर कुछ पोस्ट भरने के लिए सोच रही हूँ और अदर तैयारी में लगी हुई हूँ। तो जो फॉर्म आएगा, जो मैं एलिजिबल रहूँगी वो मैं भरती रहूँगी और तैयारी में लगी रहूँगी और आप लोग के साथ शेयर करती रहूँगी कि मैं क्या पढ़ रही हूँ, क्या कर रही हूँ। और फ़िलहाल घर के कामों के साथ कैसे मैनेज करती हूँ मैं अपनी पढ़ाई, वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर कर ही रही हूँ, जो आप लोग देख सकते हैं। इधर सारा मेरा बुक लगा हुआ है और इधर जीएस के सारे बुक पड़े हैं, जो अभी फ़िलहाल मैं रखी हूँ साइड में। जब भी कोई फार्म आएगा तो फिर लग जाऊँगी। फ़िलहाल अभी मैं लगी हुई हूँ जो मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट है, जो मेरा एकदम TGT PGT का टारगेट है, उसका सब्जेक्ट बायोलॉजी का। और फ़िलहाल इस टाइम न्यूज़ ये भी आप लोग अगर देखे होंगे कि सिलेबस चेंज होने वाला है TGT PGT का, उसमें भी जीएस का एक पेपर होगा और फिर उसके बाद ऑप्शनल सब्जेक्ट का होगा।
तो शायद हो जाए, तो दोनों पे ध्यान देना पड़ेगा। तो इसलिए मैं अब जीएस का भी तैयारी करती रहूँगी और इसका भी चलता रहेगा साथ में। तो फ़िलहाल अभी मैं एनसीईआरटी पढ़ने वाली हूँ और एनसीईआरटी कंप्लीट करने के बाद फिर जीएस के पढ़ाई में लग जाऊँगी, क्योंकि जीएस की तैयारी करना बहुत ज़रूरी हो गया है। कोई भी अब फार्म आ रहा है उसके दो एग्ज़ाम हो ही रहे हैं, फ़िलहाल अब टीचर के भी दो एग्ज़ाम होंगे, तो ये सुन के टेंशन हो गया। और जीएस का हर जगह तैयारी चाहिए, तो अब मैं साथ साथ अब दोनों की तैयारी करती रहूँगी। तो फ़िलहाल ये मैं एनसीईआरटी पढ़ने के बाद फिर लग जाऊँगी, जो भी जीएस के टॉपिक्स हैं सारे पाँच छः होते हैं जो भी, तो वो मैं अब बुक लेके फिर तैयारी शुरू करूँगी, जो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी कैसे मैं बेसिक से तैयारी शुरू करूँगी। तो फ़िलहाल बेसिक से अभी मैं पढ़ रही हूँ एनसीईआरटी इलेवेंथ का, ये है एनसीईआरटी बायोलॉजी का। तो आप लोग किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं और आप लोग कैसे हैं, आशा करते हैं अच्छे होंगे और आप लोग भी पढ़ाई मन लगा के कर ही रहे होंगे। फ़िलहाल R O R O exam ख़त्म हो चुका है, देने वाले दे चुके होंगे और U P P C S का होने वाला है। तो जो लोग फार्म भरे होंगे वो अपनी तैयारी में लगे ही होंगे और हमारी तैयारी अपनी चल रही है अलग ही, जो फ़िलहाल मैं पी सी एस का नहीं भरी क्योंकि एग्ज़ाम देना आना जाना थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है और बच्चों की पढ़ाई भी साथ साथ देखनी है, बच्चे हो गए हैं तो भाई साथ साथ उनकी पढ़ाई भी देखना है, पढ़ाई नहीं छुड़वाना है। तो बच्चे का भी मेरा स्कूल में कंपटीशन एक्टिविटी था, इसलिए हम लोग आ गए और उनका भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादा दिन पढ़ाई छुड़ा दो तो बच्चों का भी दिमाग इधर उधर घूमने में लग जाता है, इसलिए हम लोग अपना जो भी घर का काम ख़त्म हुआ फास्ट एकदम भाग के आ गए ताकि बच्चों की पढ़ाई बर्बाद ना हो। और अपनी तो बर्बाद हो चुकी है तो क्या कर सकते हैं, लेकिन बच्चों का नहीं करवाना है। तो बस कोशिश यही कर रही हूँ कि अपना भी अच्छे से मैनेज करूँ और तैयारी में लगे रहूँगी। कभी ना कभी तो सिलेक्शन लेना ही है, ऐसा नहीं कि बस बैठे हैं अपना पढ़ाई वेस्ट करना है, तो अपनी तैयारी चलती रहेगी ऐसे ही। तो फ़िलहाल मैं अपना करीब एक दो घंटे पढ़ी, मतलब घर के जो भी ग्रोसरी वगैरह लेने थे वो भी लेके आई और फिर पढ़ाई भी करी। या फिर मैं चल दी हूँ अब बच्चों को लेने। तो बच्चों का ये देखिए पिगी बैंक कितना सुंदर लग रहा है बच्चों का। अभी फ़िलहाल पिगी बैंक चाहिए था तो उनसे प्रॉमिस लिए कि चॉकलेट नहीं खाओगे तो पिगी बैंक खरीदेंगे, अपना पैसा इसमें डालो। मतलब बच्चों का होता है ना कि पैसा इकट्ठा करना है, तो ये सब अपना लेके आए हैं। तब से चॉकलेट नहीं चाहिए तो मैं गई थी कैंटीन, तो वहाँ से लेके आ गई चॉकलेट। तो बच्चों को पैदल पैदल चला के लेके आने के लिए मैं लेके जाती हूँ चॉकलेट, नहीं तो फिर रास्ते में ही बोलते हैं थक गए हैं गोदी ले लो, ये सब बहाने चलने लगते हैं। इसलिए दो चार चॉकलेट लेके जाती हूँ कि पैदल चल के आते हैं, थोड़ा दूर पड़ जाता है तो बच्चे भी थक जाते हैं और बहुत धूप आजकल हो रहे हैं जिससे बच्चे भी परेशान हो जाते हैं और इस धूप से तबीयत भी ख़राब होती है। ज़्यादातर गर्मियों में ऐसा ही मौसम हो जाता है। तो इधर गर्मी पड़ना शुरू हो चुका है। जो मैं अपने बच्चों को लेके गई थी कैप, तो अपना लगा के लेके आए और अम्ब्रेला साथ साथ मैं भी लगा के आई, लेकिन बहुत गर्मी थी। तो अपना आए घर पे, थोड़ा चेंज वेंज करे, पानी खाना। तो मेरे बच्चे नए नए प्लेट भी लेके आए हैं जो इधर नाटक कर रही है। तो चलते हैं खाना पीना निकालते हैं, खाएंगे पिएंगे, फिर बच्चों को मैं सुलाऊंगी, फिर मैं लग जाऊंगी अपनी पढ़ाई के लिए। तो डेली का मेरा रूटीन ऐसे ही चलता रहता है और ऐसे ही मैनेज करती हूँ मैं अपनी पढ़ाई, जो मैं आप लोग के साथ शेयर करती रहती हूँ डेली।
तो इधर मैं चलती हूँ बनाना शेक बनाने, क्योंकि बच्चों को थोड़ा हेल्दी चीज़ देना बहुत ज़रूरी है। फिर मेरे बच्चे फ़िलहाल इस टाइम बहुत वीक हो गए हैं, तो हमेशा कोई ना कोई शेक बनाती हूँ बच्चों के लिए, ताकि मतलब हेल्दी चीज़ बनाती हूँ। इधर मैं बनाना शेक बनाऊँगी, साथ साथ उसमें मैं काजू और बादाम, मतलब ऐसे नहीं खाते हैं सब, तो मैं उसी में डाल के पीस के मतलब जूस के साथ मिक्स हो जाता है शेक के साथ, तो पी लेते हैं, बच्चों को नहीं पता चलता है। बाकी ऐसे बादाम, किशमिश और काजू दो तो नहीं खाते हैं, तो मैं शेक में ही पीस के बनाती हूँ ताकि आराम से बच्चे पी लें। जिसके बच्चे नहीं खाते होंगे ना, उन लोग के लिए अच्छा है कि शेक जो भी अगर बच्चे पीता है तो उसमें मिक्स करके आप खिला पिला सकते हैं। फ़िलहाल मैं तो आजकल यही कर रही हूँ, क्योंकि मुझे आइडिया नहीं था, पहले मैं नहीं करती थी, अभी मेरे दिमाग में आ गया है कि ऐसे करूँगी तो बच्चे खा पी लेंगे, उनको पता भी नहीं चलेगा। तो फ़िलहाल नहीं चलता है, तो ऐसे ही मैं बच्चों को काजू बादाम खिला पिला लेती हूँ, साथ साथ अपना चलता रहता है और हेल्दी भी रहता है, तो अपना टेस्टी भी बन जाता है। और फ़िलहाल देखिए फाइनली शेक रेडी हो चुके हैं, हम चलते हैं अब खाना पीना खाएंगे। और जिसका भी CTET नहीं हुआ वो उदास ना हो, मतलब बहुत लोग CTET में फेल होते हैं, मतलब इतना मतलब इजी रहता है, पेडागोजी इतना इजी रहता है, लेकिन फिर भी गलत होता है, पता नहीं क्यों मेरे से होता है। मैं अपना बता रही हूँ एक्सपीरियंस, मतलब लगेगा क्वेश्चन आ रहा है, सब सही कर रहे हैं, लेकिन वो क्वेश्चन गलत होता है। मेरा सीडीपी में आया था सेवेंटी नंबर, ऐसा हो सकता है मैं ऐसे मिलाओ यूट्यूब पे, जैसे मैं एग्ज़ाम दे के आई फिर आई मिला रही थी यूट्यूब पे, बहुत सारे टीचर हैं जो बताने वाले, तो मैं मिलाई तो मेरा ट्वेंटी सिक्स सही हो रहे थे, अच्छा आंसर किया है तो ट्वेंटी सॉरी सेवेंटी सही हुए। तो क्या मतलब होता है, मतलब लगता है कितना ईजी है बट नहीं होता। इससे अच्छा था मेरा मैथ और इंग्लिश में आ गया था नंबर। तो यही है बस, ये भी लक की बात होता है, जिसका पेडागोजी सही हो गया पास हो जाता है, नहीं सही हुआ तो वही फेल होता है। तो फिलहाल होता है, उदास होने की बात नहीं है और टेंशन मत लीजिए, कभी ना कभी पास हो ही जाएंगे। और कोई भी फॉर्म आता है जिसमें एलिजिबल रहते हैं, अगर तैयारी कर रहे हैं तो फॉर्म भरते रहिए। एग्जाम देने से आइडिया ही मिलता है कैसा क्वेश्चन आ रहा है, कैसा पेपर आ रहा है। फिलहाल मैं भी यही कर रही हूँ और तैयारी में लगी हूँ, जब भी फार्म आएगा फिल करते रहेंगे और आप लोग भी लगे रहिएगा। तो फिलहाल मैं चल दी अब बच्चों को खिला पिला के सुलाने, उसके बाद चलूँगी फिर से अपने पढ़ाई में लग जाऊँगी। बच्चे सो जाते हैं तो यही है टाइम मेरा पढ़ाई करने का, उनको सुलाने के बाद। तो डेली का मेरा रूटीन ऐसे ही चलता रहेगा। तो चलिए आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके बताइए, पसंद आया तो लाइक भी कर दीजिए, चैनल पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिए और कोई भी क्वेश्चन, क्वेरी, सजेशन और टिप्स होगा मेरे लिए तो कमेंट बॉक्स में लिखते रहिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thanks for watching, like share subscribe.